क्या nitish kumar इंडिया गठबंधन से नाराज हो गए हैं? क्या nitish kumar एनडीए में जाने की भूमिका बना रहे हैं? क्या nitish kumar इंडिया गठबंधन की ओर से PM पद का उम्मीदवार बनने की लालसा पाले बैठे हैं? क्या nitish kumar के इस प्रयास में लालू प्रसाद भी उनके साथ हैं? आइए आपको बताते हैं दिल्ली अशोका होटल में इंडिया गठबंधन की बैठक में क्या-क्या हुआ और किसने पेच फंसा दिया। नमस्कार, आप देख रहे हैं The News15 और आपके साथ मैं सुम्बिका गुप्ता। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar ने इंडिया गठबंधन में पेच फंसा दिया है। टीएमसी चीफ mamata banerjee के congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष mallikarjun kharge का नाम भी PM पद के लिए प्रस्तावित किया गया कि nitish kumar उखड़ गए। पता चला है कि nitish kumar इतने उखड़े हुए हैं कि उन्होंने इंडिया गठबंधन का नाम भारत रखने का प्रस्ताव दे दिया। nitish kumar ही नहीं, लालू प्रसाद भी मीटिंग खत्म होते ही पटना रवाना हो गए। राजनीतिक हलके में चर्चा है कि nitish kumar PM पद का उम्मीदवार बनना चाहते हैं और लालू प्रसाद भी उनके सुर में सुर मिला रहे हैं। दरअसल लालू प्रसाद भी nitish kumar को केंद्र में भेजकर अपने बेटे तेजस्वी यादव के लिए बिहार के मुख्यमंत्री पद का रास्ता साफ करना चाहते हैं। दिल्ली के एक कार्यक्रम में सोनिया गांधी ने ऐसे ही congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष mallikarjun kharge की तारीफ की थी। दिल्ली में ही अशोक होटल में हुए गठबंधन की बैठक में वैसे तो सीटों के बंटवारे और संयुक्त संघर्ष, ईवीएम समेत कई मुद्दों पर चर्चा हुई, पर प्रधानमंत्री पद का प्रस्ताव सबसे अधिक चर्चा में चल रहा है। congress अध्यक्ष mallikarjun kharge के नाम का प्रस्ताव इंडिया गठबंधन के प्रधानमंत्री पद के रूप में किया गया, पर वह चुनाव जीतने की बात कर टाल गए। दरअसल टीएमसी मुखिया और पश्चिमी बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee ने प्रधानमंत्री पद के लिए mallikarjun kharge के नाम का प्रस्ताव रखा और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने उनके इस प्रस्ताव का समर्थन किया। हालांकि जदयू मुखिया nitish kumar और राजद मुखिया लालू प्रसाद यादव इस प्रस्ताव के खिलाफ देखे गए। ये दोनों राजनीतिक दिग्गज मीटिंग खत्म होते ही रफू चक्कर हो लिए। सपा प्रमुख अखिलेश यादव भी इस मामले पर चुप्पी साध गए। दरअसल इंडिया गठबंधन बीजेपी के ओबीसी कार्ड के जवाब में दलित कार्ड चलते की राजनीतिक बना रहा है। दलित चेहरे पर चुनाव लड़ने की राजनीति बनाई जा रही है। mallikarjun kharge को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बनाकर गठबंधन के नेताओं की रणनीति है कि बहुजन समाज पार्टी को भी गठबंधन में शामिल किया जाए। congress महासचिव और उत्तर प्रदेश की प्रभारी प्रियंका गांधी की बसपा मुखिया मायावती से लगातार मंत्रणा चल रहा है। दोनों नेताओं की कई बैठक भी हो चुकी है। सपा राम गोपाल ने इस मुद्दे को बैठक में उठाया भी। उनका कहना था कि यदि बसपा के साथ किसी तरह का गठबंधन होता है तो फिर सपा को इसमें एतराज होगा। mallikarjun kharge ने मामले को संभालते हुए कहा कि ऐसा कुछ नहीं है। mallikarjun kharge को मायावती की कार्ड भी माना जा रहा है। दरअसल अशोका होटल में इंडिया गठबंधन की मीटिंग से पहले ही प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार की बात उठ रही थी। बीजेपी नेता इंडिया गठबंधन के सभी दलों में नेताओं को PM पद का दावेदार बनाते हुए एक नाम पर सहमति न बनाने की बात कर रहे थे। जानकारी मिल रही थी कि टीएमसी नेता और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamata banerjee ने congress अध्यक्ष mallikarjun kharge का नाम PM पद के लिए प्रस्तावित किया और आप संयोजक अरविंद केजरीवाल ने उनके प्रस्ताव का समर्थन कर दिया। गठबंधन के लगभग सभी दल उनके नाम पर सहमत नजर आए। हालांकि mallikarjun kharge के चुनाव जीतने की बात करते हुए मामले को टाल दिया। फिर भी mallikarjun kharge का PM पद का उम्मीदवार बनना तय माना जा रहा है। टीएमसी की चीफ mamata banerjee के प्रस्ताव पर Kharge ने कहा कि हमें चुनाव जीतने पर ध्यान देना चाहिए। उन्होंने कहा, सभी लोग मिलकर काम करेंगे और सीट शेयरिंग को लेकर जिस राज्य में हमारे लोग हैं वो एक दूसरे से समझौता करेंगे। अगर समझौता नहीं बन सकता तो इंडिया गठबंधन के लोग निर्णय करेंगे। उनका कहना था कि सांसद नहीं है तो PM की बात का क्या फायदा, इसलिए हमें कोशिश करनी चाहिए कि पहले हम जीत कर आए। वहीं मीटिंग में शामिल रहे राष्ट्रीय लोक दल के चीफ जयंत चौधरी ने mamata banerjee के प्रस्ताव को लेकर कहा कि मैं इसकी तुष्टि नहीं कर सकता, ऐसे में इसको लेकर मैं ना ही हाँ कह रहा हूं और ना ही ना कह रहा हूं। दरअसल mamata banerjee का यह प्रस्ताव चौंकाने वाला है क्योंकि टीएमसी और congress बंगाल में धुर विरोधी मानी जाती है। इसकी झलकें दोनों दलों के नेताओं में देखी जाती है। यही नहीं, इस प्रस्ताव के साथ ही साफ है कि mamata banerjee PM की रेस में खुद को नहीं देख रही हैं। एमडीएम के नेता वाइको ने कहा कि पश्चिम बंगाल की सीएम mamata banerjee, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के mallikarjun kharge का नाम इंडिया गठबंधन के PM उम्मीदवार के रूप में प्रस्तावित किया था, जिसे बिना किसी विरोध के पास कर दिया गया। हालांकि PM फेस के सवाल पर यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश यादव ने चुप्पी सामने की बात सामने आई है। मीटिंग के बाद mallikarjun kharge ने बताया कि चौथी मीटिंग में 28 पार्टियों ने हिस्सा लिया। नेताओं ने अपने विचार गठबंधन के सामने रखे। लोगों के हित में सबको मिलकर अपना काम करना है या ये मुद्दा उठाना है। पूरे देश में कम से कम 8 से 10 मीटिंग करने का फैसला हुआ है। वहीं Kharge ने कहा कि PM कौन होगा इसका फैसला हम जीतने के बाद करेंगे। हमारा पहला काम है चुनाव जीतना, इसके बाद हम तय करेंगे। दरअसल नई दिल्ली के अशोक होटल में आयोजित इंडिया गठबंधन की बैठक में congress अध्यक्ष mallikarjun kharge, पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी, राहुल गांधी और संगठन महासचिव केसी वेणुगोपाल, जेडीयू से बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar और राजीव रंजन सिंह तृणमूल congress के पश्चिम बंगाल की सीएम mamata banerjee, डीएमके की ओर से तमिलनाडु के सीएम एम के स्टालिन, शिवसेना के उद्धव ठाकरे और Aditya Thackeray, people's democratic party की महबूबा मुफ्ती, अपना दल के कृष्णा पटेल और पल्लवी पटेल और सहित कई अन्य नेता शामिल हुए। दरअसल इससे पहले विपक्षी गठबंधन इंडिया की तीन बैठकें हो चुकी है। इसमें पहली मीटिंग बिहार के पटना में तेईस जून को हुई थी, वहीं दूसरी मीटिंग बेंगलुरु में सत्रह और अठारह जुलाई को हुई थी। इसके अलावा तीसरी बैठक में मुंबई के इकतीस और एक सितंबर को हुई थी। तो आज के हमारी इस जानकारी में बस इतना ही। इस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही देखते रहिए The News15. वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।